Raghupati Raghav Raja Ram, पतित पावन सीताराम।
क्या महबूबा मुफ्ती महात्मा गांधी से चिढ़ती हैं? क्या महबूबा को गांधी जी के प्रिय भजन से कोई ऐतराज है? आखिर क्यों एक भजन पीडीपी अध्यक्ष महबूबा को सांप्रदायिक और एजेंडा से परिपूर्ण लग रहा है? ये वो तमाम सवाल हैं जो हम आज इस वीडियो के माध्यम से उठा रहे हैं और महबूबा मुफ्ती से अपेक्षा करते हैं कि वो इनके उत्तर जरूर दें। लेकिन ये सवाल हम क्यों पूछ रहे हैं, इसके पीछे की मूल वजह आपको बताते हैं। दरअसल jammu kashmir के kulgam जिले के सरकारी स्कूल का एक वीडियो सोशल मीडिया पर इन दिनों जबरदस्त तरीके से वायरल हो रहा है। इस वीडियो में बच्चे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के पसंदीदा भजन raghupati raghav raja ram को गाते हुए दिखाई दे रहे हैं। वीडियो देखकर साफ तौर पर यह पता चल रहा है कि बच्चे मुस्लिम समुदाय से आते हैं। वैसे भी ये वीडियो सामान्य है, लेकिन jammu kashmir की पूर्व मुख्यमंत्री महबूबा मुफ्ती ने इसे भी सियासी मुद्दा बना दिया है। पहले आप ये वीडियो देख लीजिए, उसके बाद हम आपको महबूबा का पक्ष भी सुनाते हैं।
Raghupati Raghav Raja Ram, पतित पावन सीताराम। Raghupati Raghav Raja Ram, पतित पावन सीताराम। सीताराम सीताराम, पतित पावन सीताराम। आज प्यारे माना सीताराम, सीताराम सीताराम।
दरअसल इसी वीडियो को ट्वीट कर महबूबा ने jammu kashmir के प्रशासन पर तीखा हमला बोला है। साथ ही अधिकारियों पर यहां हिंदुत्व के एजेंडे को आगे बढ़ाने का आरोप भी लगाया है। अब आप देखिए कि महबूबा सरकार पर शिनाख्त छीन लेने और मजहब पर आक्रमण तक के आरोप लगा रही हैं। सुनिए तुष्टीकरण की सारी हदों को कैसे लांघ रही हैं महबूबा मुफ्ती।
एक जमहूरी मुल्क है जहाँ पर हर मज़हब के लोग रहते हैं और हमारे आईन, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने, चाहे वो हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, बौद्ध हो, सबको इख्तियार दिया है कि वो अपने मज़हब के का फॉलो अप करें। और यही वजह है कि जो jammu kashmir एक मुस्लिम मेजॉरिटी स्टेट होने के बावजूद उन्होंने पाकिस्तान को दरकिनार करके एक जमहूरी हिंदुस्तान के साथ हाथ मिलाया, एक सेकुलर हिंदुस्तान के साथ हाथ मिलाया, ये सोच के कि यहाँ हमारी शिनाख्त और हमारे जो अलग-अलग मज़हब हैं उनकी पूरी हिफाजत होगी। पर बदकिस्मती की ये बात है, जहाँ इन्होंने हमारी शिनाख्त हमसे छीन ली, हमारी ज़मीनों के साथ क्या हो रहा है, हमारी नौकरियों के साथ क्या हो रहा है, वो आप लोग बखूबी जानते हैं। मगर अभी हमारे मज़हब के ऊपर भी आ गए हैं। हमारी जामे मस्जिद जम्मू कश-, जो कश्मीर में है, 2019 से उस पर ताला लगा हुआ है, वहाँ लोग जाके इबादत नहीं कर सकते, नमाज़ नहीं पढ़ सकते। अभी हाल ही में जो हमारे मजहबी स्कॉलर्स हैं उनको पुरानी किसी बयान के जिसकी वो सज़ा ऑलरेडी काट चुके हैं उनको जेलों में डाल दिया गया। और अब लेटेस्ट ये है कि हमारे स्कूल के बच्चों को, जो मुस्लिम बच्चे हैं, देखिए हम हिंदू मुसलमान में फ़र्क नहीं करते, मगर हर एक को हक दिया है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने अपने अपने मज़हब को फॉलो करने का। और इन बच्चों को जो भजन है वो इनसे उनको गाने के लिए कहा जाता है उनको, और उनको टीचर्स भी यही काम करते हैं। तो मुझे लगता है कि ये अब हमारे मज़हब के ऊपर सीधे एक हिसाब से अटैक कर रहे हैं। और लगता है कि जो बीजेपी का जो हिंदुत्व का एजेंडा है, जो इनका रैपिड हिंदुत्व है, उसको भी jammu kashmir में ही लेबॉर्ट्री बना के ये इसको जो है इसको इसको आजमाना चाहते हैं।
मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, लेकिन सियासतदानों को चलाना है अपना एजेंडा, क्योंकि अगर नहीं उगलेंगे जहरीले बोल तो वोटों पर इनकी पकड़ हो जाएगी कमजोर। नमस्कार।